में कम्प्यूटर और इंटरनेट का इस्तेमाल किया जा रहा है आज की टाइम में हमारा हर काम इंटरनेट के जरीए ही किया जाता है फिर चाहे वो सरकारी कमपनी का कामकाज हो या फिर प्राइविट कमपनी का पैसो का लेन देन भी ऑनलाइन ही किया जाता है यानि कि हर प्रकार की डेटा का आदान प्रदान किसी न किसी रूप में इंटरनेट पर हो रहा है और यूजर्स की डेवाइसेज जैसे की कम्प्यूटर, लैप्टॉप, टैबलेट, मोबाइल, फोन या दूसरी सभी स्मार्ट डेवाइसेज इंटरनेट पर कनेक्ट होकर रहती है जिस इस्तर पर इंटरनेट का इस्तेमाल पूरी दुनिया में किया जा रहा है और प्रतिदिन लाको करोडो यूजर्स इसका इस्तेमाल करते हैं तो ऐसे में बहुत जरूरी है कि इंटरनेट पर यूजर्स की सिक्यूरिटी पर भी ध्यान दिया जाए क्योंकि आए दिन इंटरनेट पर फ्रॉड, हैकिंग, वाइरस अटैक और डेटा थेफ्ट की शिकार बन रहे लोगों की खबरे मिलती रहती है इसलिए यूजर्स की डेटा को सिक्यूरिटी प्रदान करना बहुत ही जादा जरूरी हो गया है इंटरनेट की यूजर्स को साइबर क्राइम से बचानी के लिए साइबर सिक्यूरिटी का इस्तमाल किया जाता है जिसमें यूजर्स की डेटा को सुरक्षा प्रदान की जाती है साइबर सिक्यूरिटी के बारे में तो आप सभी ने जरूर सुना होगा लेकिन शायद इसके बारे में आपको पूरी जानकारी होगी इसलिए हमने सोचा कि क्यों ना आज किस वीडियो में हम आपको साइबर सिक्योरिटी क्या है साइबर अटाइक कितने प्रकार के होते हैं और इसका इस्तेमाल करने की क्या लाब होते हैं इससी जुड़ी सारी जानकारी आप तक पहुँचाई जाए, लेकिन उससे पहले आप सभी का Quick Support Channel पर स्वागत है और Cyber Security के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखे. तो सबसे पहले हम जानेंगी कि Cyber Security होता क्या है? Cyber Security एक तरह की सुरक्षा है, जो इंटरनेट से जुड़े हुए सिस्टम के लिए होती है. Cyber Security दो शब्दों से बना है, पहला है Cyber और दूसरा है Security. तो जो कुछ भी इंटरनेट, इंफोमेशन, टेकनोलोजी, कम्प्यूटर, नेटवर्क्स, एप्लिकेशन या डेटा से संबंधित है, उसे हम Cyber कहते हैं. जबकि Security सुरक्षा से संबंधित है, जिसमें सिस्टम सिक्यूरिटी, नेटवर्क सिक्यूरिटी और एप्लिकेशन और इंफोमेशन सिक्यूरिटी शामिल है. साइबर सिक्यूरिटी मजबूत करने के लिए इंटरनेट के माध्यम से हाडवेर और सॉफ्ट्वेर के डेटा को और भी सिक्यूर बनाया जाता है, जिससे कि किसी भी तरह से डेटा की चोरी ना हो, और सभी डॉक्यूमेंट्स और फाइल सुरक्षित रहे. आज पूरी दुनिया में साइबर क्राइम को रोकने के लिए साइबर सुरक्षा की जा रही है. साइबर सिक्यूरिटी के आधार पर कोई भी ऑर्गनाइजिशन या कोई भी यूजर अपने महत्वपोर्ण डेटा को, हैकर्स बिना परमिशन के इलेक्रोनिक टूल्स की अज़ाना, साइबर क्राइम कहा जाता है. और जो ये क्राइम करते हैं, उन्हें अन एथिकल हैकर्स कहा जाता है. इसका मतलब है कि इंटरनेट का गलत तरीके से इस्तेमाल करके, किसी को नुकसान पहुचाना या इंटरनेट के माध्यम से होने वाले अपराधों को, साइब का भी खतरनाक इस्तेमाल करते हैं. कई तरह के मालशिय साफ्ट्वेर को बनाने के लिए, तो साइबर क्राइम के अंतरगत, ब्लैक मेलिंग, स्टॉकिंग, कॉपिराइट, क्रेडिट कार्ड की चोड़ी, फ्रॉड आधी आते हैं. ऐसे हैकर्स और साइबर क्राइम से इंट सारी जानकारियां सुरक्षित होने चाहिए. इसके अलावा नेटवर्क और एप्लिकेशन भी सुरक्षित होना चाहिए. और अब हम जानेंगे आगे साइबर अटायक या साइबर क्राइम कितने प्रकार के होते हैं. आज हम देख रहे हैं कि दुनिया इंटरनेट में इस त प्रोखिम में होती है. एक रिस्क रहता है और इस बात की गैरेंटी देने का कोई तरीका नहीं है कि हमारी जानकारी हमेशा सुरक्षित रहे. इसलिए साइबर क्राइम को रोकने के लिए हर देश में साइबर सिक्यॉरिटी का अलग से कानून बनाया गया है जिसका मकसद है साइबर सिक्यॉरिटी के लिए काम कर रहे अधिकारियों को सूचित कर सके. तो चलिए अब हम अलग-अलग प्रकार के साइबर अटैक्स के बारे में जानते हैं. सबसे पहला है वाइरसिस. कंप्यूटर वाइरस के बारे में तो आपने सुना ही होगा जो एक प्रकार का माल प्रोग्राम होता है जिने विशेश रूप से पीडितों के कंप्यूटर को नुक्सान पहुचाने के लिए बनाया गया होता है। वाइरस सही समय में अपने आपको कॉपी करके पूरे सिस्टम में फैल जाते हैं और यूजर्स की अनुमती या ज्यान के बिना ही कंप्यूटर सिस्टम को संक्रमित कर सकते हैं और डेटा चुरा सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट डेटा या फाइल्स को डिलीट कर देता है या फिर डेटा चोरी कर लेता है। ट्रोजन होर्स अन्य वाइरस की तरह अपनी कॉपी तो क्रियेट नहीं कर सकते परन्तु ये वाइरस को सिस्टम में इंस्टॉल कर सकता है। एक ट्रोजन सिस्टम की फाइल्स तथा डेटा को डिलीट कर सकता है। महतोपॉर्ण इंफोमेशन तथा पासवर्ड को चुरा सकता है। और सिस्टम को लॉक कर सकता है। आगे चौते नंबर पर है रैंसम वेर। ये एक तरह का वाइरस होता है जो कि अपरादियों के द्वारा लोगों के कम्प्यूटर और सिस्टम में हमला करने के लिए काम आता है। ये कम्प्यूटर में पड़ी फाइल को काफी नुकसान पहुचाता है। फिर उसके बाद अपरादिय ने जिसकिसी का भी कम्प्यूटर या सिस्टम इस तरीके से खराब किया होता है। उससे रिश्वत लेता है और उसी के बाद उसके सिस्टम को छोड़ता है। नंबर पाँच पे है फिशिंग इमेल्स। फिशिंग इमेल्स का उप्योग आम तोर पर यूजर से नीजी जानकारी चुराने के लिए किया जाता है और ये तरह का फ्रॉड होता है जिसमें फ्रॉड वाले इमेल लोगों को भीजे जाते हैं। जिससी कि उन्हें ये लगे कि ये मेल किसी अच्छी संस्था से आया है। इसके दुआरा हर स्तर पर नेटवर्क को इंटरनेट पर होने वाले बाहरी खत्रों से बचाया जा सकता है। जिससे एक आम यूजर सुरक्षित होकर के अपना काम नेटवर्क और इंटरनेट पर कर सकता है। साइबर सिक्योरिटी के कुछ अन्य फायदे भी हैं जैसे कि साइबर सिक्योरिटी बाहरी हमलों से और्गिनाइजेशन या यूजर के नेटवर्क को सुरक्षित करते हैं। साइब ये भी सुनिशित करते हैं कि यूजर को इंटरनेट पर अच्छा प्रदर्शन मिले और अपने महत्वपोर्ण डेटा के बारे में वो सुरक्षित महसूस करें। डेटा को सुरक्षप्रदान की जाती है जिससे महत्वपोर्ण डेटा लीक या चोड़ी होने का खत्रा कम हो जाता है। इंटरनेट पर हजारों तरह की डेटा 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 बेस में रखे जाते हैं जैसे मरीजों की डेटा, छात्र की डेटा, व्यापार का डेटा, आदी। तो ये सभी अत्यतिक गोपनिये डेटा को अनौथराइस्ट पहुँच से सुरक्षित रखना ताकि इसका दुरुप करते हैं और उस डेटा को अपने सिस्टम, कंप्यूटर और अन्य डेवाइसेज में रखते हैं इन डेटा का कुछ भाग काफी महतोपोर्ण हो सकता है जिसकी चोरी होने से किसी की नीजी सिंदगी पर काफी गहरा प्रभाव पढ़ सकता है इसलिए साइबर सेक्योरिटी की मदद से डेटा को सुरक्षित रखा जाता है मालवेर से होने वाले नुकसान से बचा जा सकता है जिससे हर प्रकार के थ्रेट्स का खत्रा रहता है जैसे वाइरस, स्पाइवेर, रैंसम वेर, एडवेर और आगे अब हम साइबर सेक्योरिटी में करियर विकल्प के बारे मे जानेंगे जैसे जैसे लोगों की कम्प्यूटर और इंटरनेट पर निर्भरता बढ़ती जा रही है वैसे वैसे, साइबर क्राइम के बढ़ने से इस शेत्र में ऐसे विशेशग्यों की मांग बढ़ गई है जो साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट है और जिने साइबर भावनाएं उत्पन हुई है अगर आप भी इस फिल्ड में काम करना चाहते हैं तो आप बारवी पास करने के बाद इसके किसी भी कोर्स में एड्मिशन ले सकते हैं जिन लोगों ने पहले से ही कानून की डिगरी ले रखी है उन लोगों के लिए एक बहतरीन फिल्ड साबि सबसे बड़ा उपयोग करता है और हाली के वर्षों में साइबर अपराद भी कई गुना बढ़ गए हैं साइबर सेक्योरिटी उपलब्द कराने के लिए सरकार की और से कई कदम उठाए गए हैं कैशलिस ट्रांजिक्शन को अपनाने की दिशा में बढ़ने की कारण भारत में साइबर सेक्योरिटी सुनिश्चित करना आवशक है इसलिए साइबर अपराद को रोकने के लिए कंप्यूटर के महान विशेश अग्यों को रखा जाता है जिससे कि कोई भी जरूरी फाइल्स को हैक ना कर सके और महत्व पोर्णर डेटा सुरक्षित रहें उमीद है कि साइबर सेक्योरिटी के बारे में ये जानकारी आपके काफी काम आई होगी और काफी कुछ समझने को मिला होगा इस वीडियो के बारे में आपकी क्यार आए है हमें आप कॉमेंट बॉक्स में लिखतर के बता सकते हैं आगे किस बारे में जानना चाते हैं वो भी शेर कीजि